देश की पहली प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन आज़ादी से पहले भारत में कई प्राइवेट रेल कंपनी चल रही थीं। TirhutRailway उनमें से एक थी जिसे दरभंगा स्टेट चला रहा था। 1874 में दरभंगा के महाराजा लक्ष्मीश्वर सिंह ने TirhutRailway की शुरुआत की थी। उस वक्त उत्तर बिहार में भीषण अकाल पड़ा था। अकाल में राहत कार्य के लिए पहली ट्रेन 17 अप्रैल 1874 को वाजिदपुर, समस्तीपुर से दरभंगा तक चली। ये मालगाड़ी थी और इस पर अनाज लादा गया था। बाद में वाजिदपुर से दरभंगा तक के लिए पैसेंजर ट्रेन चली। TirhutRailway का सफर। TirhutRailway का सफर भारत में रेलवे का सफर शुरू होने के दो दशक बाद यानी 1874 से शुरू हुआ। पूरे उत्तर बिहार में इसका जाल फैला हुआ था। 1875 में दलसिंहसराय से समस्तीपुर, 1877 में समस्तीपुर से मुजफ्फरपुर, 1883 में मुजफ्फरपुर से मोतिहारी, 1883 में ही मोतिहारी से बेतिया, 1890 में दरभंगा से सीतामढ़ी, 1900 में हाजीपुर से बछवाड़ा, 1905 में सकरी से जयनगर, 1907 में नरकटियागंज से बघा, 1912 में समस्तीपुर से खगड़िया आदि रेलखंड बनाए गए। बिहार के सोनपुर से अवध, उत्तर प्रदेश का इलाका, के बहराइच तक रेल लाइन बिछाने के लिए 23 अक्टूबर 1882 को बंगाल और नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का गठन किया गया। इस बीच 1886 में अवध के नवाब अकरम हुसैन और दरभंगा के राजा लक्ष्मीश्वर सिंह दोनों ही शाही परिषद के सदस्य चुने गए, जिसके बाद 1886 में अवध और TirhutRailway में ये समझ बनी कि दोनों क्षेत्रों के बीच आना जाना सुगम किया जाए। बाद में 1896 सरकार और बंगाल और नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के बीच हुए एक करार के मुताबिक बंगाल और नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे ने TirhutRailway के कामकाज को अपने हाथ में ले लिया। कानून बनाने का प्रस्ताव। राज परिवार से संबंध रखने वाली कुमुद सिंह कहती है, दरअसल महाराजा लक्ष्मीश्वर सिंह किसानों की जमीन बेवजह रेलवे द्वारा अधिग्रहित किए जाने से नाराज थे, इसलिए उन्होंने शाही परिषद, जो अब का राज्यसभा है, उसमें भूमि अधिग्रहण के लिए कानून बनाने का प्रस्ताव दिया। रेलवे के अंदर इस बात को लेकर नाराजगी थी जो 1896 में नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे द्वारा TirhutRailway के कदम में दिखती है। यात्रियों की सुविधा के लिए चलते थे स्टीमर। चूंकि रेल परिचालन जब शुरू हुआ तब गंगा नदी पर पुल नहीं बना था, जिसके चलते यात्रियों को नदी के एक छोर से दूसरे छोर पर जाने के लिए स्टीमर सेवा उपलब्ध कराई गई थी। तिरहुत स्टेट रेलवे के पास एक हजार आठ।
से बयासी में चार स्टीमर थे, जिसमें से दो पैडल स्टीमर, ईगल और बाल थे, जबकि दो क्रू स्टीमर, फ्लोक्स और सिल्फ थे। ये स्टीमर बार सुल्तानपुर घाट के बीच और मोकामा सिमरिया घाट के बीच चलते थे। दरभंगा स्टेट ने दरभंगा में तीन रेलवे स्टेशन बनाए। पहला हराही, दरभंगा, आम लोगों के लिए, दूसरा लहेरियासराय अंग्रेजों के लिए और तीसरा नरगौना टर्मिनल जो महाराज के महल नरगौना पैलेस तक जाता था। यानी नरगौना पैलेस एक ऐसा महल था जिसके परिसर में रेलवे स्टेशन था, जो बाद में दरभंगा के ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के अधीन हो गया। TirhutRailway कंपनी का सैलून। TirhutRailway के प्रोपराइटर और दरभंगा महाराज के सैलून में देश के सभी बड़े नेताओं ने यात्रा की। इसमें देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद, डॉ सर्वपल्ली राधाकृष्णन, मदन मोहन मालवीय से लेकर तमाम बड़े नेता शामिल थे। दिलचस्प है कि सिर्फ गांधी ही ऐसे नेता थे जिन्होंने सैलून का इस्तेमाल कभी नहीं किया। उन्होंने हमेशा तीसरे दर्जे में ही यात्रा की। TirhutRailway कंपनी के पास बड़ी लाइन और छोटी लाइन के लिए कुल दो सैलून या पैलेस ऑन व्हील थे। इसमें चार डिब्बे थे। पहला डिब्बा बैठक खाना और बेडरूम था, दूसरा डिब्बा स्टाफ के लिए, तीसरा डिब्बा पेंट्री और चौथा डिब्बा अतिथियों के लिए होता था। सैलून की उपलब्ध तस्वीरों में नक्काशीदार बेड दिखता है, जिसमें चांदी जड़ी हुई है और दरभंगा राज का प्रतीक चिन्ह मछली उकेरी गई है। इन सैलून में महाराज के लिए बने बेडरूम का नाम नरगौना सूट था, वहीं महारानी के लिए बने सूट का नाम रामबाग सूट था। इस सैलून के वॉशरूम में यूरोपियन कमोड और बाथटब लगा हुआ है। बड़ी रेल लाइन का सैलून बरौनी, बेगूसराय में रहता था, जबकि छोटी लाइन का सैलून नरगौना टर्मिनल पर रहता था। महाराज या जब उनके अतिथि को सफर करना होता था तो ये सैलून उन्हीं ट्रेनों में जोड़ दिए जाते थे जिससे आम लोग यात्रा करते थे। गांधी के लिए तीसरे दर्जे में बना शौचालय। दरभंगा राज परिवार से संबंध रखने वाली कुमुद सिंह के मुताबिक TirhutRailway पहली ऐसी कंपनी थी जिसने थर्ड क्लास या तीसरे दर्जे में शौचालय और पंखे की सुविधा दी थी। दरअसल गांधी जी जब TirhutRailway के पैसेंजर बनने वाले थे और ये तय था कि वो तीसरे दर्जे में यात्रा करेंगे तो दरभंगा महाराज रामेश्वर सिंह ने रेलवे को पत्र लिखा कि शौचालय की सुविधा होनी चाहिए, जिसके बाद तीसरे दर्जे में शौचालय बना जिसे गांधी जी के साथ साथ जनता ने भी इस्तेमाल किया। बाद में तीसरे दर्जे में पंखे भी लगे। यानी TirhutRailway ऐसा रेलवे था जो बेहद कम टिकट दरों पर जनता को बेहतर सुविधाएं देता था। TirhutRailway के अवशेष भी नहीं रहे। 1950 में रेलवे का राष्ट्रीयकरण हुआ, लेकिन तस्वीरों में जो समृद्धि से भरे रेलवे के डिब्बे हमें दिखते हैं, उसके अवशेष भी अब न के बराबर बचे हैं।
ये सब कुछ हम लोगों के देखते देखते नष्ट हो गया, जबकि रेल लाइन जो TirhutRailway ने बिछाई उसका इस्तेमाल आज भी होता है। आप देखें कि दरभंगा सहरसा लाइन जो TirhutRailway की थी वो 1934 के भूकंप में नष्ट हुई, दोबारा कहाँ बनी? नतीजा आवागमन की दिक्कत लोगों को आज भी है। वही राज परिवार की कुमुद सिंह बताती है, 1973 में बरौनी में जो पैलेस ऑन व्हील खड़ा था उसमें लूटपाट करके आग लगा दी गई। वही 1982 में नरगौना में खड़े पैलेस ऑन व्हील को कबाड़ में बेच दिया गया। जिस कबाड़ी वाले को मिला उसके परिवार ने कई किलो चांदी मिलने की बात भी बाद में कही। ऐसे में हमारे इतिहास, परंपरा को तो सरकारों ने नष्ट किया और आज हालत ये है कि हम लोगों ने जो रेलवे का जनपक्षीय मॉडल अपनाया उसको छीनकर सरकार जनविरोधी और महंगी रेल तेजस चला रही है। तेजस तो हमारे जख्मों पर नमक छिड़कने जैसा है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा समर्थन कर सकते हैं। जय मिथिला, जय जानकी।